हेलो बच्चों, nav bharti परिवार में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे कक्षा 12 का विषय Political Science, राजनीति विज्ञान। और आपकी जो राजनीति विज्ञान की जो पुस्तक है ए, जिसका नाम है राजनीति विज्ञान की मूल अवधारणाएं, और उसकी इकाई वन प्रमुख अवधारणाएं का पाठ पहला, जिसका नाम है न्याय। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं हमारा पाठ। राजनीति विज्ञान की मूल अवधारणा यानी कि जो राजनीति विज्ञान है उसकी मूल अवधारणाएं कौन कौन सी है। तो पहली अवधारणा कौन सी है? न्याय। न्याय क्या है? न्याय उन्नतशील सभ्यता का आवश्यक अंग होता है, यानी कि जो न्याय है, जो जस्टिस है, वो उन्नतशील सभ्यता का आवश्यक अंग होता है, यानी कि यह बहुत बहुत महत्वपूर्ण होता है। न्याय सभ्य समाज के लिए अनिवार्य होता है। और न्याय क्या होता है? सभ्य समाज के लिए अनि, अनि, मतलब अनिवार्य यानी कि आवश्यक होता है। सभ्य क्या होता है? जो कि आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक रूप से उत्तम हो, यानी कि श्रेष्ठ हो, वो क्या होता है? सभ्य समाज हो, सभ्य होता है। तो न्याय सभ्य समाज के लिए अनिवार्य होता है। न्याय के अभाव में राज्य में व्यापक स्तर पर अनैतिक अताई अताताई शक्तियां पनप सकती है, यानी कि अगर न्याय का अभाव हो, यानी कि न्याय अगर ना हो तो राज्य में क्या होगा? व्यापक स्तर पर यानी कि बड़े स्तर पर क्या होता है? अनैतिक शक्तियां पनप सकती है, यानी कि वहां पर उत्पन्न हो सकती है, यानी कि लोग एक दूसरे के साथ गलत करेंगे, कोई भी किसी के कोई भी किसी को मार देगा या उसे हानि पहुंचा देगा। तो न्याय के अभाव में ये सारी अनैतिक अताताई शक्तियां पनप सकती है। न्याय की संकल्पना प्राचीन काल से ही राजनीतिक चिंतन का महत्वपूर्ण विषय रहा है। और न्याय की जो संकल्पना है वो प्राचीन काल से यानी कि पुराने समय से ही राजनीतिक चिंतन का महत्वपूर्ण विषय रहा है, यानी कि राजनीतिक राजनीतिक चिंतन का एक महत्वपूर्ण विषय है। और इसके इसके बारे में मतलब प्राचीन काल से ही बहुत बहुत बड़े बड़े एक्शन लिए जा रहे हैं। प्रत्येक मनुष्य मनुष्य द्वारा अपना निर्दिष्ट कार्य करना एवं दूसरे के कार्य में हस्तक्षेप नहीं करना ही न्याय है। प्रत्येक मनुष्य द्वारा निर्दिष्ट यानी कि बतलाया हुआ या निर्देशित करा हुआ या निर्देशित कार्य करना यानी कि बताया बतलाया हुआ या निर्देश दिया हुआ कार्य करना एवं दूसरे के कार्य में हस्तक्षेप न करना, यानी कि किसी भी दूसरे व्यक्ति को परेशान न करना, यानी कि अपना सही कार्य करना और आ, अपनी सीमा में रहना और किसी दूसरे के कार्य में हस्तक्षेप यानी कि दखल न देना ही न्याय है। न्याय के सभी सिद्धांत मान माननीय मानवीय व्यापार से संबंधित होते हैं। और न्याय के जो सभी सिद्धांत होते हैं वो क्या होता है? मानवीय व्यापार से संबंधित होते हैं, यानी कि मानवीय क्रियाओं से संबंधित होते हैं।
किसी प्राकृतिक घटना से नहीं। और न्याय न्याय के जो सभी सिद्धांत वो प्राकृतिक घटना से संबंधित नहीं होते, मानवीय व्यापार से संबंधित होते हैं, यानी कि मानव की मानव से संबंधित होते हैं, किसी प्राकृतिक घटना से संभव नहीं होते। जैसे कि अगर है ना हम किसी को, हाँ, जैसे हमने किसी का किसी को हानि पहुंचा दी, किसी किसी मानव जाति को या किसी को हानि पहुंचा दी, तो वो मानवीय क्रिया से संबंधित है। मान लो वहाँ पे बाढ़ आ गई और सबको हानि हो गई, तो वो मतलब वो किसी को हानि पहुंचाना नहीं हुआ, वो तो प्राकृतिक घटना है। प्लेटो का न्याय सिद्धांत। अब हम देखेंगे कि अलग अलग विद्वानों ने न्याय को अलग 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 परिभाषाओं में व्यक्त किया है। तो हम देखेंगे सबसे पहले कि प्लेटो ने उसे अपने शब्दों में किस प्रकार व्यक्त किया है न्याय को। सर्वप्रथम न्याय के अर्थ को प्लेटो ने रिपब्लिक में व्यक्त किया है। और जो प्लेटो जो अर्थ प्लेटो जो है, जो विद्वान है, उन्होंने अपनी पुस्तक रिपब्लिक में व्यक्त किया है। प्लेटो के अनुसार न्याय वह सद्गुण है, यानी कि वह सद्गुण यानी क्या होता है बच्चों, मतलब अच्छे गुण। तो न्याय वह अच्छे गुण है या सद्गुण है जिससे प्रेरित होकर मनुष्य सबकी भलाई में अपना भला ढूंढता है। तो प्लेटो कहते हैं कि न्याय वह अच्छे गुण है, मतलब न्याय व्यक्ति के अंदर वह अच्छे गुण है जिससे वह प्रेरित होकर मनुष्य सबकी भलाई भलाई यानी कि सबकी भलाई में अपने भले को ढूंढता है, यानी कि सबका किसी के साथ गलत कार्य करने को बढ़ावा नहीं देता, या फिर सबके मतलब सबके अच्छे सब सब अगर खुशहाल है तो वह उसी में अपनी खुशी समझता है। तो न्याय ऐसा सद्गुण है। अब देखेंगे कि बारकर के अनुसार या बारकर ने बारकर ने किस प्रकार अपनी परिभाषा में न्याय को व्यक्त किया है। तो देखते हैं कि उन्होंने न्याय की परिभाषा किस प्रकार दी है। तो बारकर के अनुसार न्याय का अर्थ प्रत्येक व्यक्ति द्वारा उस कर्तव्य का पालन करना है जो उसके प्राकृतिक गुणों और सामाजिक स्थिति के अनुकूल है। तो बारकर बारकर क्या कहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति द्वारा उस कर्तव्य का पालन करना, यानी कि प्रत्येक व्यक्ति व्यक्ति द्वारा अपने उन कार्यों को, उन कर्तव्यों को, उन जिम्मेदारियों को पालन करना है जो उसके प्राकृतिक और सामाजिक स्थिति के अनुकूल हो और जो उसके प्राकृतिक और सामाजिक स्थिति के अनुकूल हो। नागरिक भी अपने धर्म की चेतना तथा सार्वजनिक जीवन में अपनी अभिव्यंजना करते हैं, और ये क्या है, यह न्याय है। तो नागरिक नागरिक भी अपने धर्म की चेतना करते हैं तथा सार्वजनिक जीवन में उसकी अभिव्यंजना करते हैं। अभिव्यंजना यानी क्या होता है बच्चों, मतलब अपने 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 भावों को या अपने विचारों को सरल तरीके से प्रकट करना करना, तो उसे क्या कहते हैं, नागरिक भी अपने धर्म की चेतना तथा सार्वजनिक जीवन में उसकी मतलब अपने अभिव्यंजना यानी अपने भावों या अपने विचारों को प्रकट करते हैं, तो वह क्या है, न्याय है। अब हम देखेंगे कि आगस्टाइन आगस्टाइन ने न्याय को न्याय की परिभाषा किस प्रकार दी है। आगस्टाइन कहते हैं न्याय एक व्यवस्थित यानी कि जिसकी जो पहले से मतलब व्यवस्थित हो, इधर मतलब इस जिसकी एक व्यवस्था बनाई गई हो, या एक व्यवस्थित रूप से वो हो। तो न्याय एक व्यवस्थित एवं अनुशासित जीवन व्यतीत करने तथा उन कर्तव्यों के पालन से जिनकी व्यवस्था मांग करती है। तो न्याय एक ऐसे व्यवस्थित एवं अनुशासित जीवन व्यतीत करने तथा उन कर्तव्यों के पालन यानी उन जिम्मेदारियों के पालन में है जिनकी व्यवस्था मांग करती है, यानी कि व्यवस्था के अनुरूप जो चलता है या उन उन कर्तव्यों का पालन कर पालन में है, तो वो क्या है? न्याय है। थॉमस एक्विनास क्या कहते हैं और थॉमस एक्विनास ने किस प्रकार न्याय की परिभाषा दी है? थॉमस एक्विनास कहते हैं न्याय सार्वभौमिक है, यानी कि न्याय सभी जगह पर है, सभी जगह उपस्थित है, तो न्याय सार्वभौमिक है, अनिवार्य है, यानी कि इसको न्याय अनिवार्य है और निरपेक्ष है, निरपेक्ष विवेक है, यानी कि निरपेक्ष यानी जो किसी का भी पक्ष न ले और जो सही हो, यानी कि जो सही है उसी का पक्ष ले। ये नहीं कि न्याय की ना कोई जाति, ना कोई धर्म, ना कोई लिंग, कुछ नहीं होगा ना, या फिर वह किसी के भी पक्ष में नहीं है, वह निरपेक्ष यानी कि सही सही के पक्ष में है, यानी कि वह न्याय है। या मान लो कोई अगर बड़ा आदमी है तो वह उसके पक्ष में नहीं बोलेगा। जो अगर अगर कोई भी शक्तिशाली व्यक्ति किसी शक्तिहीन व्यक्ति के साथ गलत कर रहा है तो न्याय वह शक्तिहीन व्यक्ति के साथ है, वह मतलब किसी निरपेक्ष है, मतलब वह किसी के भी पक्ष में नहीं है। न्याय जो जिसके साथ गलत होता है उसका उसके पक्ष में होता है न्याय। न्याय तो न्यायिक विचारधारा है। प्लेटो के अनुसार न्यायिक विचारधारा है। अब हम देखेंगे कि न्यायिक विचारधारा है और सबसे पहले देखेंगे कि प्लेटो प्लेटो के अनुसार किस प्रकार है। जिससे प्रेरित होकर मनुष्य सबकी भलाई में अपना भला ढूंढता है, प्लेटो न्याय के दो रूप मानता है। तो प्लेटो क्या कहते हैं कि जिससे प्रेरित होकर मनुष्य सबकी भलाई में अपना भला ढूंढता है तो वो क्या है? न्याय। और प्लेटो ने न्याय के दो रूप, प्लेटो न्याय के क्या मानता है? दो रूप मानता है। पहला होता है व्यक्तिगत न्याय न्याय और दूसरा होता है सामाजिक न्याय। यानी कि प्लेटो ने न्याय को दो रूप मान, दो रूपों में माना है, यानी कि उसका विभाजन किया है। पहला है व्यक्तिगत न्याय और दूसरा है सामाजिक न्याय। प्लेटो के अनुसार आत्मा में तीन तत्व महत्वपूर्ण होते हैं। तो तीन तत्व कौन कौन से होते हैं? तृष्णा। तृष्णा यानी कि क्या होता है बच्चों की किसी चीज को पाने की लालसा, इच्छा। तो देखो वह सम्मान की हो सकती है, पुत्र की हो सकती है, या फिर धन की हो सकती है। तो लालसा किसी भी चीज की हो सकती है, तो तृष्णा। शौर्य यानी कि वीरता, जिसमें वीर, जिसमें बहुत वीर, कोई व्यक्ति वीर हो तो उसका वह चाहता हो, मतलब क्या वह एक वीर व्यक्ति है, वीरता अपनी, अपना शौर्य किसी को दिखाना चाहता हो, तो उसमें आत्मा में तीन महत्वपूर्ण तत्व होते हैं। तो वो तीन, एक तो तृष्णा हो गया, शौर्य करेगा क्या, बुद्धि, यानी कि किस प्रकार कोई व्यक्ति अपनी बुद्धि से किस प्रकार श्रेष्ठ बन सकता है और उसकी लालसा इन चीजों में किस चीज में है। इन्हीं के अनुसार मानव श्रेणियां निर्धारित की गई, यानी कि तृष्णा, शौर्य और बुद्धि, यानी किस प्रकार मनुष्य के अंदर लालच होती है, किस प्रकार वह किस किस चीज की लालच हो, लालच होती है, तो तृष्णा उसका निर्धारण करेगी। दूसरे दूसरे जिस प्रकार के शौर्य, जिन व्यक्तियों में शौर्य है तो वो वो मतलब अपना स्थान निर्धारित करेंगे, मानव श्रेणियां उसकी निर्धारित होगी। और जिन व्यक्तियों की बुद्धि बुद्धि श्रेष्ठ है उनकी मानव श्रेणियां अलग निर्धारित होगी।
शासक, तो जिनमें तृष्णा है वो क्या बनेंगे? सर्वाधिक बुद्धिमान, यानी कि शासन, उनके अंदर लालसा है आ, सम्मान पाने की, धन संचय की, तो वो क्या बन जाएगा? शासक। और वह क्या होता है? सर्वाधिक बुद्धिमान होता है। और जिनमें शौर्य है सैनिक, तो वो क्या बनेंगे? सैनिक बनेंगे। साहस है वो शौर्य के धनी होते हैं। और जो सैनिक क्या होते हैं? साहस और शौर्य के धनी, यानी कि शौर्य यानी होता है वीरता के धनी होते हैं। उत्पादक, इंद्रिय सुख एवं इच्छा तत्व प्रधान होते हैं। और जो उत्पादक होते हैं, जिनमें बुद्धि श्रेष्ठ होती है, जो उत्पादक का कार्य करते हैं, उत्पादन का कार्य करते हैं, उन्हें उत्पादक कहते हैं। तो उसमें क्या होना चाहिए? इंद्रिय सुख एवं इच्छा तत्व प्रधान होते हैं। प्लेटो न्याय न्याय को आत्मा का मानवीय गुण स्वीकार करता है। और प्लेटो न्याय को क्या मानता है? आत्मा का मानवीय गुण स्वीकार करता है। जिस प्रकार व्यक्ति की आत्मा में विद्यमान न्याय व्यक्तित्व के विभिन्न पक्षों को परस्पर संतुलित करता है, उसी भांति राज्य में व्याप्त न्याय समाज के तीनों वर्गों में समन्वय स्थापित करता है। और राज्य में जो स्थापित न्याय है, यानी कि जो न्याय व्यवस्था है, वो इन तीनों वर्गों में समन्वय स्थापित करती है, शासक, सैनिक और उत्पादक में। दूसरों के कार्यों में अनाश अनावश्यक हस्तक्षेप को प्लेटो अनिष्टकारी मानते हैं, यानी कि किसी दूसरे व्यक्ति के कार्य में बिना मतलब के हस्तक्षेप करना, उसके कार्य में बाधा डालना, उसको प्लेटो क्या मानते हैं? अनिष्ट, यानी कि व्यर्थ और बुरा मानते हैं। प्रत्येक व्यक्ति को अपनी योग्यता क्षमता के अनुरूप आचरण करना चाहिए, यानी कि प्रत्येक व्यक्ति को अपनी योग्यता के अनुसार ही या कैपेसिटी के अनुरूप का आचरण करना चाहिए। जैसे कि शासक है, राजा है, तो उसमें राज्य करने राज करने की क्षमता है। आ, आ, कोई जिसमें ना कोई सैनिक है तो उसमें वीरता है, तो वह बलशाली है, तो वह उसके अनुरूप उसे सैनिक के अनुसार अपना आचरण करना चाहिए। और कोई है जिसकी बुद्धि श्रेष्ठ है तो उसके उत्पादक के अनुसार उसका उसको आचरण करना चाहिए। प्लेटो ने न्याय के सिद्धांत को एक नैतिक सिद्धांत के रूप में प्रतिपादित किया है, न कि एक कानूनी सिद्धांत के रूप में। और प्लेटो ने क्या किया है? न्याय सिद्धांत को एक नैतिक सिद्धांत के रूप में प्रतिपादित किया है, यानी कि मॉरल प्रिंसिपल के रूप में प्रतिपादित किया है। उसने इन सब बातों को क्या माना है? नैतिक माना है, न कि एक कानून सिद्धांत के रूप में। और उसे उन्होंने कानून सिद्धांत के रूप में प्रतिपादित नहीं किया, उन्होंने नैतिक सिद्धांत के रूप में प्रतिपादित किया है। अरस्तु का न्याय संबंधी विचार। अरस्तु बच्चों प्लेटो के शिष्य शिष्य रहे हैं। प्लेटो के शिष्य अरस्तु के न्याय संबंधी विचार प्लेटो से भिन्न है और इनके जो न्याय संबंधी विचार है वो इनके गुरु प्लेटो प्लेटो से भिन्न है, यानी कि अलग है। अरस्तु के अनुसार मानव मन में न्याय की धारणा के कारण ही राज्य अस्तित्व में आया है। तो अरस्तु के अनुसार क्या है? मानव मन में न्याय की धारणा, यानी कि मानवों के मन में न्याय की धारणा के कारण राज्य राज्य अस्तित्व में आया है। यानी कि मानवों को जब है ना उनके साथ गलत होने लगा तो उनके मन में क्या है, न्याय की धारणा आई, तो उसके कारण क्या हुआ, राज्य अस्तित्व में आया। उसी के कारण राज्य अस्तित्व में आना आया है। तो जब मानवों के मन में न्याय की धारणा उत्पन्न हुई तो उन्होंने राज्य मतलब राजा या सैनिक और उत्पादक ऐसी चीज़ों के बारे में ऐसी चीज़ें तब उत्पन्न हुई है या बाद में इनका अरस्तु के अनुसार न्याय वितरण व्यवस्था में पद प्रतिष्ठा, धन संपदा का वितरण अंक गणितीय न होकर रे, रेखा गणितीय अनुपात में होना चाहिए। और अरस्तु के अनुसार क्या होता है? न्याय का वितरण यानी कि जस्टिस का वितरण व्यवस्था में पद पद प्रतिष्ठा यानी कि अपनी पोस्ट, धन संपदा का वितरण और जो धन संपदा का वितरण अंक गणित न होकर, यानी कि ऐसा नहीं चले जाए कि किसी को दे दो बराबर बराबर बांट दो बराबर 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 सबको न्याय मिलना चाहिए, ऐसा नहीं है। जिसमें जितनी योग्यता है और जिसके लिए मतलब जिसको जितनी आवश्यकता है उसे उतना न्याय मिलना चाहिए। अर्थात सबको बराबर का हिस्सा नहीं बल्कि प्रत्येक को अपनी अपनी योग्यता के अनुसार मिलना चाहिए और प्रत्येक को अपनी योग्यता के अनुसार मिलना चाहिए। यानी कि मान लो कोई धन धन संपदा है, कोई कोई दस व्यक्ति कार्य करते हैं तो दो दो व्यक्ति अच्छी तरीके से बहुत ब्रिलियंट है काम को करने में और आठ व्यक्ति थोड़ा कम करते हैं, तो सबको एक एक अगर हज़ार तनख्वाह मिलेगी तो उन दो के साथ तो गलत होगा। तो ये ये नहीं कहता, अरस्तु कहते हैं कि जिस योग्यता के अनुसार मिलना चाहिए, मतलब अगर वो दो ज़्यादा कार्य करते हैं तो उन्हें ज़्यादा धन मिलना चाहिए और अगर वो आठ कम करते हैं तो उन्हें थोड़ा कम मिलना चाहिए। अरस्तु ने न्याय का वितरण दो प्रकार से किया है, वितरणात्मक और वह राजनीतिक न्याय। पहला है वितरणात्मक और राजनीतिक न्याय और दूसरा है सुधारात्मक न्याय। अब देखेंगे वितरण, जो पहला वाला है वितरणात्मक व राजनीतिक न्याय, तो उसमें क्या है? तो वितरण वितरण वितरणात्मक न्याय में शक्ति और संरक्षण का वितरण व्यक्ति की योग्यता के अनुसार है। यानी कि जो उसमें क्या होता है, न्याय में शक्ति और संरक्षण का वितरण कैसे है, योग्यता के अनुसार है। अर्थात शासक शासन की बागडोर उन्हीं व्यक्तियों के पास होनी चाहिए जिसमें शासन करने की योग्यता क्षमता हो। तो वितरणात्मक में न्याय में क्या है कि शक्ति और संरक्षण का वितरण योग्यता के अनुसार होना चाहिए और उसी के पास, उन्हीं लोगों के पास शासन करने की योग्यता, उन्हीं लोगों के पास शासन की बागडोर होनी चाहिए जिनके पास योग्यता और क्षमता है। सुधारात्मक न्याय ऐसा न्याय जो नागरिक नागरिकों के अधिकार हनन से सुरक्षा प्रदान करता है। और सुधारात्मक न्याय क्या है? ऐसा न्याय जो नागरिकों के आ, मतलब जैसे मान लो कोई राजा है तो राजा को अपनी प्रजा के साथ अगर कुछ गलत हो रहा है तो बस उन्हें उससे उससे सुरक्षा प्रदान करे। यानी कि कोई व्यक्ति अगर उनके साथ गलत कर रहा है या दो व्यक्तियों में किसी चीज़ को लेके एक इतना कोई आ, वो झगड़ा बहुत बढ़ चुका है तो और एक व्यक्ति किसी दूसरे के साथ गलत कर रहा है तो राजा का ये आ, ये दायित्व होगा कि वह उन लोगों के साथ मतलब उस गरीब व्यक्ति के साथ न्याय करे और उसके हनन को रोके। इस न्यायिक व्यवस्था के अनुसार व्यक्ति के जीवन, संपत्ति, सम्मान की रक्षा करना राज्य का उत्तरदायित्व है। और सुधारात्मक न्याय व्यवस्था के अंतर्गत क्या होता है कि व्यक्ति के जीवन, यानी कि अगर कोई कोई व्यक्ति किसी मतलब अगर कोई राजा है उसके राज्य में कोई व्यक्ति जी रहा है तो व्यक्ति के जीवन, उसकी संपत्ति और सम्मान की रक्षा करना राज्य का उत्तरदायित्व है, यानी कि उसकी जिम्मेदारी है। बच्चों, इस पार्ट में हमने न्याय आपका जो अध्याय है उसके कुछ टॉपिक्स पढ़े हैं। इसके कुछ बचे हुए टॉपिक्स हम अगले पार्ट यानी कि पार्ट टू में पढ़ेंगे। तब तक के लिए thank you so much.